पाकिस्तान में लोकतंत्र की जिंदगी छोटी होती है। 64 साल का इतिहास इसका गवा है। देश एक बार फिर उस दो राहे पर पहुंचता जा रहा है जहां सेना और सरकार एक साथ नहीं चल सकती। लेकिन इस बार हालात जरा बदले हुए हैं। पर्वेज मुशरफ ने जब पिछली बार नवाज शरीफ का तख्ता पल्टा था तो दुनिया अलग थी। पाकिस्तान दक्षिन एशिया का एक साधारन देश था लेकिन उसके बाद 9-11 ने दुनिया बदल दिये। अब वो सिर्फ दक्षिन एशिया का एक देश नहीं बलके अमरीका और उसके साथियों का एक बड़ा साजिदार है। अफगानिस्तान की लड़ाई में इन देशों का काम बिना पाकिस्तान के नहीं चल सकता। इसलिए अब वहां का बदलाव पश्चिमी दुनिया के लिए भी बड़ा होगा। अमरीका भले ही कह रहा हो कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है वो इसमें दखल नहीं देगा लेकिन ये इतना आसान नहीं लगता। पाकिस्तानी सेना और चरमपंथियों के रिष्टों की रिपोर्टों और ओसामा बिन लादेन कांड ने दोनों देशों को जिस जगा पहुँचा दिया है वहां से अमरीका और पाकिस्तानी सेना के बहुत अच्छे संबंधों की उम्मीद नहीं की जा सकती। लेकिन इन सब के बीच एक बात तो तैह है कि आम लोगों ने जिस आशा के साथ इस बार लोकतंतर तयार किया था वो तूट गई है। सेना और अदालत सरकार के खिलाफ हो गए हैं और चार साल के अंदर पाकिस्तान एक बार फिर खराब नित्रतु का शिकार हो गया है।